सोशल मीडिया ट्रोलिंग इन दिनों आम हो गई है, लेकिन बॉलीवुड के सुपरस्टार Govinda का सोशल मीडिया ट्रोलिंग से हाल ही में पाला पड़ा तब जब उन्होंने अपने कुछ गाने बनाए। इन गानों में खुद Govinda ने अपनी आवाज़ दी है और खुद ही वीडियो में डांस करते भी नजर आए हैं। Govinda हमारी इंडस्ट्री के नंबर वन एंटरटेनर है और आज तक उनकी एनर्जी को कोई बीट नहीं कर पाया है। ऐसे में हाल ही में जब Govinda ने अपने एक हेलो सॉन्ग का टीजर शेयर किया था तो सोशल मीडिया पर लोगों ने Govinda को ट्रोल करना शुरू कर दिया था, ये कहते हुए कि ये नाइन्टीज़ नहीं है, ये 2022 है, या तो अपने आप को इस समय के हिसाब से ढाल लो या फिर ग्रेसफुली रिटायर हो जाओ। Govinda ने इस ट्रोलिंग पर कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन Govinda को अंदाज़ा ज़रूर है कि लोग उनके लिए क्या कह रहे हैं, इसीलिए Govinda ने इस ट्रोलिंग से बचने के लिए एक खास कदम उठाया है। Govinda ने अपना नया गाना रिलीज किया जिसका नाम है मेरे नाल। इस गाने को Govinda ने अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड किया है, लेकिन अपने यूट्यूब चैनल का जो कमेंट सेक्शन है वो ऑफ कर दिया है, यानी कि ट्रोलर्स या उन्हें जो नापसंद करते हैं या जो उनके लिए भद्दी बातें करते हैं वो अब Govinda के लिए कमेंट्स नहीं कर सकते हैं। Govinda ने बस अपना गाना रिलीज कर दिया और कमेंट सेक्शन ऑफ करने का मतलब यह है कि Govinda को अंदाज़ा है कि कुछ ना कुछ ट्रोलिंग होगी और फालतू की news बनेगी, इसीलिए Govinda ने ऐसा किया है। Govinda ने अपना ये गाना लोहड़ी के मौके पर शेयर किया और कहा कि मैं आशा करता हूं कि मेरा ये गाना आप सभी को पसंद आएगा और लोहड़ी पर आप इसी गाने पर डांस करेंगे। बस इतना कहकर Govinda ने अपना ये गाना शेयर कर दिया। आपको बता दें कि Govinda की ट्रोलिंग के बारे में हाल ही में उनके भांजे कृष्णा से भी पूछा गया, जब कृष्णा ने कहा कि Govinda उनके लिए हमेशा हमेशा हीरो नंबर वन ही रहेंगे।